दुनिया की सबसे उची चोटी माउंट एवरेस्ट पर जाम लग गया है एक साथ 200 परवता रोही 8790 मीटर की उचाई पर साउथ समीट और हिलेरे स्टेप पर पहुँच गया है वही 8848 मीटर की उचाई वाला माउंट एवरेस्ट यहां से 200 फिट की दूरी पर है भीड जमा होने की कारण यहां बर्फ का एक हिस्सा तूर गया इस दौरान 6 परवता रोही वहां फज गये अलाकि इन में से 4 लोग रस्ती के सहारे वापस उपर आने में काम्याब रहे वही 2 परवता रोही 1000 फिट नीचे गिर कर बर्फ में दब गये खटना 21 मई की है जिसका वीडियो अब सामने आया है 4 दिन से बर्फ में फसे होने के बाद दोनों परवता रोहीयों की मौत के आचंका जताए गई है नेपाल की टुरिजम अधिकारियों ने बताया कि दोनों लोग 15 परवता रोहीयों के ग्रूप का हिस्सा थे जो एवरेस्ट की चड़ाई कर रहे थे वही बर्फ का एक हिस्सा तूटने से वे साउथ समीट की तरफ के रहे इसे पहाडी का डेथ जोन कहा जाता है जहां ऑक्सिजन का लेवल बेहद ही कम होता है